नमस्कार दोस्तों चलिए आज हम करेंगे एक फ्री में मेजिकल और्गैनिक फटिलाइजर तेयार तो ये मेरे पास क्राउंड नॉट्स हैं जो मैंने चट्नी वगेरा जो सांबर के साथ बनती है उसके लिए वंगवाये थे लेकिन इन में से कुछ स्मेल आ रही है क्योंकि बरसात का मौसम है तो अगर हमारे पास ज्यादा समान पड़ा हो तो वो सील जाता है और उसमें स्मेल से आने लगती है तो अब इसकी चट्नी तो बन नहीं सकती तो मैंने सोचा इसका क्या करें तो फिर दिमाग में आया कि ये तो इसमें फास फोर्स भी होता है पोटाश भी होती है जो हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ही अच्छी होती है तो मैंने इसका फटिलाइजर तयार करने का सोचा तो इसको हमने साथ से आठ गंटे के लिए सोख करने के लिए रख दिया और उसके बाद हमने इसका ये पान कि उसमें भी वो सारे गून आ चुके हैं. अब हम इसका बनाएंगे पेस्ट. इसको मिक्सी में ढाल कर एक बारीक सा पेस्ट बना लेंगे, जिस से हम उस पेस्ट को फिर सुखाएंगे और उसका हम केक बनाएंगे. तो पहले हम इसको अच्छी तरह से पेस्ट बनाएंगे इसका ग्राइंड कर लेंगे वेस्ट नहीं कुछ भी होगा ये एक मैंने प्लास्टिक की शीट नीचे बिछाली है धूप में और अब हम इसको फेला देंगे किसी भी लकडी के डंडे से या फिर कोई पल्टा हो अगर लकडी का आपके पास तो उससे हम इसको बारीक पारीक पतला पतला इसकी एक पतली सी परत दूप में बिछा देंगे ताकि इसको खुब अच्छी तरह से दूप मिल जाए और ये सुक कर एक पपड़ी की तरह तैयार हो जाए और फिर हम इसको 4-5 गंटे की दूप दिखाने के बाद अब बाद में हम इसको आकर एक बार देखेंगे अगर ये सुक जाएगा तो हम इसको पल्ट देंगे पहले हम इसको अच्छे से पतला पतला करके फिलाएंगे ताकि ये जल्दी से जल्दी सूख जाए ये देखे इस तरह से एक पतली सी परत मैंने इसकी बिछा दी है और ये देखे दो गंटे के बाद मैं आई हूँ देखने के लिए तो ये किनारों के रारों से सूखना शुरू हो गया है और बीच बीच में से भी कही जगा सूख गया है ये देखे अब ये चार गंटे के बाद का रिजल्ट है और अब यह काफी हद तक सूख चुका है अब हम इसको पलट कर देखते हैं ये देखिए पलट के देखो तो नीचे से थोड़ा सा गिला है और बाकी सारा सूख चुका है ये अब सारा हम धीरे-धीरे करके पलट देंगे ताकि इसको नीचे से भी दो गंटे की दूप कम से कम दो इससे तीन गंटे की दूप इसको नीचे वाले इसके पाट को भी मिल सके और फिर हम इसको एकठा कर लेंगे किसी बैग में या किसी बूरी में कि कहीं बेवी किसी डबे में आप स्टोर करके रख लें जब भी आपको fertilizer बनाना हो तो वो मैं आपको बताऊंगी इसको कितनी मात्रा में कितने पानी में कितनी मात्रा में डालना है पहले हम इसको अच्छी तरह से सुखा लेंगे किसी भी चाकू से या किसी भी तीखी चीज से आप इसको निकाल लें पलट कर रख रहें यह देखिए अच्छी तरह से यह चारो तरफ से सूख चुका है और पलटने के बाद यह कुछ इस तरह से दिखाई देता है यह अब इसको दो तीन घंटे के लिए फिर से छोड़ देंगे हम फिर आकर देखेंगे यह कैसा इसका क्या रिजल्ट है अब यह पूरी तरह से सूख गया है अब हम इसको एक लिफाफे में मैंने भर लिया है यह देखिए अब जब भी हम एक लीटर पानी लेंगे और दो मुठी इसमें डाल देंगे अगर हमने जब भी इसको फर्टिलाइजर को हमने तयार करना है तो ऐसे करना है एक लीटर पानी में दो मुठी यह हम डाल कर इसको तीन दिन के लिए हमने छोड़ना और बीच बीच में हमने आकर हिलाते रहना है इसको ताकि यह इसकी जो फर्मेंटेशन होनी है वह हो जाए अच्छी तरह से थिन के लिए हमने इसको छोड़ना है और उपर से धख देना इसमें थोड़ी ऐसी आती है वह थोड़ी बुरी लगती है इसलिए इसको धखके रखें जब भी रखें यह दिखें हम तीन दिन के बाद हमारा यह बिल्कुर अच्छे से तयार हो गया है और इसको एक बार एक गिलास इसको डालना है, यानि कि 200 ग्राम डालना है पांच लिटर पानी में, इससे ज़्यादा अगर हम डालेंगे, तो हमारा प्लांट खराब होने का डर रहता है, अब इसको आप अपने प्लांट में थोड़ा थोड़ा दें, और देखिए, आपके प्लांट कितने अच्छे हो जाते हैं, और्गैनिक फर्टिलाइजर है, बिना किसी पैसे के तेयार हो गया है, और घर में पड़ी हुई चीजों से इसी तरह इस्तेमाल करें, और अपनी सबजियों को, अपने पौदों को अच्छा फर्टिलाइजर दें, और्गैनिक फर्टिलाइजर दें, केमिकल से दूर रखें, इसी तरह गार्डनिंग करते रहें, खुश रहें,